गाइस हर साल हजारों की तदाद में एनिमे एर होते हैं, कुछ अच्छे होते हैं, कुछ बिकार होते हैं, कुछ हद बिकार होते हैं, बट कवी कवार एक एनिमे ऐसा जरूर आ जाता है, जो कि हमारे दिल और दिमाग दोनों को हिला के रख देता है Freerian Beyond Journey's End एक award winning fantasy मांगा है बट एक twist के साथ जहां normal fantasy story में एक hero होता है एक mage होती है एक healer होता है एक warrior होता है जो कि demon king को हराने के लिए निकलते हैं और हमें इनकी journey देखने को मिलती है बट Freerian में hero party ने demon king को already हरा चुका है और actual में story demon king को हराने के बाद स्टार्ट होती है हमारी main character Freerian एक elven mage है और mythologically elves को उनकी long life के लिए जाना जाता है वो already 1000 साल की थी जब उसने demon king को हराने के लिए hero party join की थी और उनने 10 साल लगे demon king को हराने के लिए जो कि हम humans के लिए तो एक बहुत लंबा सफर है बट Freerian के लिए वो बस एक छोटी सी trip थी और वो इस छोटी सी journey के बाद वो दूसरे adventure के लिए निकल जाती है बट जाते विए Freerian ने बाकी hero party members से promise किया कि वो उस meteor shower को फिर से देखेंगे जो कि 50 साल बाद है Freerian के लिए 50 साल एक जड़के में खतम हो जाते है और वो वापिस आती है ताकि वो hero party के साथ meteor shower को देख पाए जहां उसे legendary hero हीमल मिलता है जिसने एक time पे one of the strongest being को हराया था बट वो आज अपनी आखरे साथ से गिन रहा होता है जो हमें बताता है कि आप चाहे कुछ भी कर लो कितना भी पैसा कमालो कितना भी fame कमालो बट आप समय को नहीं अरा सकते hero party फे meteor shower को देखती है एंड कुछ time बाद ही हीमल की death हो जाती है funeral के वक्त free run वहीं अपने normal cool beauty mode में होती है बट अचानक से free run के आँखों से आसु निकलना start हो जाते है इसलिए नहीं कि हमल की death हो गई बट इसलिए कि वो कभी हमल को ढग से जान नहीं पाई see guys free run ने 10 साल बिताय थे hero party के साथ जो कि एक human के लिए तो बहुत बड़ा part है उनकी life का बट एक elf के लिए 10 साल बस एक छोटी सी trip थी एड इसी वज़़से free run ने हमल के साथ बिताय time को appreciate नहीं किया एड funeral के वक्त उससे realize हुआ कि अब वो अपने friend को कभी नहीं जान पाईगी बट free run हमल की death से दुखी नहीं बैठी रहती वो एक new adventure पे निकलती है उसी route पे जो उसने hero party के साथ लिया था ताकि वो अपनी previous journey को याद कर पाए and this time उन memories and moments को cherish भी कर पाए ये anime काफी similar vibes देता है to your eternity से जो कि passage और time के बारे में बताती है कि हमें लोगों के साथ बिताय हर लम्मे को enjoy करना चाहिए क्योंकि क्या पता वो लम्मा उनके साथ बिताया आखरी लम्मा हो गाइस जैसे मैंने बताया कि ये एक अवार्ड विनिंग मांगा की एडाप्टेशन है and production ने पूरी जान लगा दिये इसे प्रेड्यूस करने में इसे animate किया है इस तूडियो मैड हाउस ने जिन्होंने एनिमे लाइक डेथ नोट नोगेम नो लाइफ वन पंच मैं परसाइट एंड हंटर अंटर जैसे एनिमे एडाप्ट किये है इसे म्यूजिक दिया है एवन कॉल्स ने जिन्होंने वाइलिट एवर गार्डन में भी म्यूजिक दिया है इसकी ओपनिंग खुद यवासो भी ने गाई है जिन्होंने 2K23 की बेस्ट ओपनिंग आइडल गाई थी एंड फ्रीरन को खुद भुची दरॉक के डाक्टर डारेक्ट कर रहे है मेनिग यही है कि एनिमे इस परफेक्टली अनिमेटेड एडाप्टेड एडाप्टेड एंड में बहुत कोशिश कर रहा हूं कि इसमें कुछ कमी निकाल पाहूं बट आजस्ट कैंट एंड हां एंडिंग सॉंग इस अलसो रियली रियली गुड नोट बिकॉस इट मीन्स की एपिसोड एंड हो रहा है इट इस जैनुरली ए गुड सॉंग तो उसे भी सुन लेना कुक्री है है कि इस से है को आप अपनी लाइफ कैसे जीते हो हा यह इनमे थोड़ा स्लोपेज़ है जिसमें Aktion दो है've तो यह वाउंड है हाई डाइस नीव पिर आफिये थेंक्यू गर आ आपको वीडियीयों पसंद आई तो लाक किया हूं अगAR देना अधू वीडियो बनाने में काफी टाइम एंड एफट्स लगते हैं एड आपके सपोर्ट से ही मैं इस सब कर पाता हूं और जिन्होंने पहले से सस्क्राइब कर रखा है दिल से थैंक यू मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में